फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ hare tamatar ki chutney, जिसके लिए चार टमाटर ले लिया मैंने हरे, अदरक लिया, हरी मिर्च, क्वांटिटी घटा बढ़ा सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, फिक्स रेशो अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। काला नमक है, वाइट सफ़ेद नमक है और जीरा डालूँगी मैं इसमें, और कोई मसाला नहीं डलेगा, हींग जीरा डलेगा। पहले मैं काट लेती हूँ टमाटर को, अदरक को इसमें डाल लेंगे। अदरक थोड़ा हार्ड होता है, इसको नीचे डालेंगे, ऊपर से मिर्ची डाल लेंगे, थोड़ी हींग डालूँगी। हींग ये बहुत खुशबू वाली होती है, इसलिए इसको कम डाला जाता है। और थोड़ा सा मैं जीरा डालूँगी, जीरे का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसमें मिर्चें सारी डाल लेंगे, टमाटर काट लूँगी और इसमें धनिया ऐड कर लेंगे और सॉल्ट डाल लेंगे। सो ब्लैक सॉल्ट डाल लिया, वाइट सॉल्ट डालेंगे और पहले इसको चला लेंगे। ये टमाटर थोड़ा कम हो जाएंगे, उसके बाद दूसरा टमाटर ऐड कर दूंगी। इसमें टमाटर कम हो जाएंगे, सॉल्ट वगैरह डाल करके और चलाने के बाद फिर थोड़ा सा टमाटर ऊपर से और डाल देंगे। तो इस तरीके से हम इस चटनी को रेडी करेंगे। बस सब चीज़ों को मैंने काट लिया, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना क्योंकि धनिया भी धुला हुआ है, टमाटर का भी इसमें जो रेशा आता है वो उससे हमारी चटनी पिस जाएगी। इसमें हींग डल गया, दोनों नमक डल गए हैं और जीरा डाल दिया है, अदरक डाल दिया है और लहसुन प्याज आपकी टेस्ट के ऊपर है। अब मैं इसको पीस लेती हूँ। बिना पानी के ही चटनी अच्छी बनती है। बस ये चटनी मेरी रेडी हो गई है, देखिए। और यही कलर आता है इसका, ग्रीन कलर। इसको एंजॉय कीजिए, आप सैंडविच के साथ खाइए, किसी भी चीज़ के साथ जो आजकल चाट पकौड़े किसी में भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है और फिर हेल्दी तो है ही है चटनी ये। और चटनी बच जाए तो अगर इसको सुबह पानी में घोल करके थोड़ा नींबू वीबू डाल करके पियेंगे तो इसमें और भी अच्छा बेनिफिट देता है शुगर पेशेंट्स के लिए। मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और न्यू व्यूअर सब्सक्राइब कीजिएगा। और कोई आपकी रिक्वेस्ट हो तो वो कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं आपको वो देने की कोशिश करूँगी।